एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel job study Guru ji में। साथियों, आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ग्रुप डी भर्ती कट ऑफ के बारे में। हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आपने कितने क्वेश्चन ठीक किए हैं और आपके कितने नंबर बनते हैं, सेफ स्कोर आपका क्या रहेगा, फाइनल सिलेक्शन के लिए कम से कम आपके कितने क्वेश्चन या कितने नंबर आपके पास में होने चाहिए ताकि आपका फाइनल में सिलेक्शन हो सके, ग्रुप डी की आपको नौकरी मिल सके। तो यहाँ पर इसी बारे में डिस्कस करेंगे और वीडियो में बने रहें। जिस भाई ने एग्जाम दिया है कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर ज़रूर बताएँ। तो ये जो हम कट ऑफ की बात करेंगे ये एक संभावित कट ऑफ होगी, फाइनल कट ऑफ नहीं होगी। जो कट ऑफ के बारे में हम डिस्कस करेंगे वो कट ऑफ या तो आपकी एक्यूरेट हो सकती है या फिर एक दो नंबर ऊपर नीचे होगा, इससे ज़्यादा आपका नहीं होगा। तो एक बार आप अपना चेक कर सकते हैं कि आपका स्कोर कितना जा रहा है और क्या कुछ आपका जो अभी एक्स्ट्रा नंबर आपके पास में है या नहीं है, क्या आप एक्स्ट्रा नंबर लेकर उस स्कोर के पास पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ, कट ऑफ को जानने से पहले हम बात कर लेते हैं कंपटीशन के बारे में। यहाँ पर जो एक सीट पर कितने कैंडिडेट है, तो तिरसठ कैंडिडेट है भाई। तिरसठ में से केवल एक बच्चा ग्रुप डी की नौकरी लगेगा, ठीक है। अब बात करता हूँ मैं यहाँ पर जनरल कैटेगरी से अगर मैं बात करूँ तो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ है वो कितनी जा सकती है। देखिए, जिस भाई ने पिचहत्तर क्वेश्चंस ठीक कर दिए हैं, यहाँ क्वेश्चंस की बात हो रही है, नंबर की बात नहीं है। जिसके पिचहत्तर क्वेश्चन ठीक है, नंबर बता देता हूँ, जिस भाई के पिचहत्तर क्वेश्चन ठीक है इकहत्तर नंबर बन रहे हैं। क्वेश्चन की बात करें तो प्लस माइनस का एक नंबर, और यहाँ पर आ, नंबर की बात करें तो प्लस माइनस का एक नंबर, ये जनरल की कट ऑफ आपकी रह सकती है। अब देखिए ई डब्ल्यू एस के अंदर कट ऑफ क्या रहेगी, तो ई डब्ल्यू एस में जिस भाई ने तिहत्तर क्वेश्चन ठीक कर दिए हैं, आपके एक्यूरेट तिहत्तर क्वेश्चन ठीक है, आपके पास में एक्स्ट्रा नंबर है या नहीं है, तिहत्तर क्वेश्चन अगर आपके ठीक है, प्लस माइनस एक क्वेश्चन लेके चलें। इसके बाद में नंबर की बात करूं तो नंबर कितने हैं, अगर आपके नंबर बनते हैं उनहत्तर, उनहत्तर नंबर अगर आपके हैं तो आपका आराम से हो जाएगा, प्लस माइनस का एक आप लेकर चलें। बी सी ए कैटेगरी की, देखिए बी सी ए और बी सी बी में ना एक दो नंबर का डिफरेंस रहता है। यहाँ पर बी सी ए कैटेगरी की कम और बी सी बी की ज़्यादा रहती है। बी सी ए वालों की जिस भाई ने सत्तर क्वेश्चंस अटैम्प्ट कर लिए हैं बिल्कुल सही एक्यूरेट, और नंबर की बात करूं तो जिसके छियासठ नंबर बन रहे हैं तो बिल्कुल आप सेफ जोन में हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर बी सी बी वालों की, तो बी सी बी वालों में जिस भाई ने बेहतर क्वेश्चन ठीक कर लिए हैं, प्लस माइनस एक क्वेश्चन, और जिसके अड़सठ नंबर बन रहे हैं, ये नंबर है अड़सठ और क्वेश्चन की बात करें तो बहत्तर, प्लस माइनस एक आप क्वेश्चन नंबर लेकर चलें तो आप बिल्कुल सेफ हैं। इसके बाद में यहाँ पर एससी कैटेगरी की बात कर लेते हैं, जो एससी कैंडिडेट हैं, एससी कैंडिडेट वालों के लिए जिस भी भाई ने पैंसठ क्वेश्चंस एक्यूरेट बिल्कुल सही है, और नंबर की बात करूं तो जिसके इकसठ नंबर आपके बन रहे हैं, बिल्कुल आप सेफ है, आपका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा। फिजिकल हैंडीकैप की बात करें तो फिजिकल हैंडीकैप के लिए कितने क्वेश्चंस करने आपके लिए ज़रूरी हैं, तो देखिए फिजिकल हैंडीकैप जिसने भी यहाँ पर फिजिकल हैंडीकैप के अंदर बासठ क्वेश्चंस ठीक कर लिए हैं तो बिल्कुल आप सेफ हैं। और स्पोर्ट्स पर्सन की बात करें तो स्पोर्ट्स पर्सन के अंदर जिसके पचपन क्वेश्चन ठीक है, नंबर की बात करें तो बावन नंबर, बावन नंबर वाला सेफ है। लगभग लगभग ये कट ऑफ आपकी रहेगी, एक नंबर ऊपर नीचे आपका हो सकता है। तो अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, आपकी कौन सी शिफ्ट थी बताएं। जय हिंद, जय भारत।